वेल्कम बैक माई चैनल आज दोस्तों हमारे पास है एक ड्रिल मसीन जो कि इसके अंदर है मैंने कली मंगा यह यह कली आया बॉक्स को खोल के दिखते हैं कि हमारा जो ड्रिल मसीन है वो कैसा है यह यहां पर देख सकते हैं आप यह यह रहा हमारा मसीन और बाकि बॉक्स में कुछ भी देखने को नहीं लिता है इसको फेकते हैं और यह रहा हमारा दो मसीन उपर में आप देखते हैं तो आइबल की ब्रेंदिंग यहां पर की गई है जो की देखने में काफी जदा बढ़िया दखता है ड्रिल मसीन रेड एंड ब्लैक की कॉंबिनेशन में यहां पर आएगा जो की उपर में फोटो मिल जाता है वाकि यहां पर वोल्टेज और बताएगा है 230 हज का और यहां पर इं देखने हैं पिछेक तरफ और कुछ भी नहीं दिया गया है जल्दी से बॉट्स को खोलते है देखते हमें बॉक्स के अंदर क्या क्या मिलता है हाला कि हम पैकेजिंग की बात करें तो पैकेजिंग काफी जदा बढ़िया ऐता मताबँ ऐसा नहीं लगता है कि कुछ दिक्कत होगा आपके दिल मसीने फिर भी खोल के देखते है कुछ है की नहीं लेकिन पैकेजिंग ओवराल काफी ज्यादा साही थी तो सबसे पहले हमें मिलता है एक पिल जिसमें अमाउंट बताए यह जो कि मैं आपको वीडियो के आगे में बताऊंगा अब इसकी कोई जरूरत नहीं देख सकते हैं अगर हम मॉडल की बात करें तो ED0691 हमारे पास मॉडल नमबर है बिना रिस्टर कीवे आपकी वैरेंटी जो है वह नहीं मानी जाएगी तो आप सबसे पहले यहाँ पर रिस्टर जरूर कर लिजेगा इसकी वेबसाइट यहाँ पर लिखावा देखने को मिल ज कि बाती है जो कि मैं आपको आगे जरूर इसके बारे मी बताऊंगा और अठी तरीके से बिस्कोष महारे रखते हैं साइड में यह रहा हमारे हाथ में थीर मेट जो की पाजिएंग के बंदूडू क्लिकीत है कि आफ बनदू यानि बढून आरह बढ़िया लगता है कि कितना लंबा वायर है और कैसा है कॉलिटी अगर देखी जाए वायर की तो काफी जदा बढ़िया है काफी जदा नर्म है देख सकते हैं और कॉलिटी भी काफी जदा बढ़िया लग रही है देखते हैं कितना लंबा है वैसे तो यहां पर आप देख सकते हैं वायर का जो ल ड्रिल मसीन अगर हम वेट के बारें बात करें तो लगभग लगभग 1.5 kg से जादा इसका वेट होगा बहुती प्रीमियम फील जता है सब कलर वाइस देखें तो काफी ज्यादा अच्छा लगता है और उठाने में भी आपको काफी ज्यादा प्रीमियम फील होगा बाकी दू कोई तो आपको अक्रम कर सकते हैं अगर यहां पर देखने को हैर कि दोनों तरब से घूमता है और को क्लॉक आ घुमाना रहे तो इस तरह गोमाईगे और आपको तो然后 बाकि दूस्तों अगर हम बटन की बात करें तो यहां पर आपको एक बटन देखने को मिल जाता यह देखिए जितना तेस्ट से आप इसको प्रेस करेंगे उतना तेस्ट से आपका जो डिल मसीन है वो चलेगा और अगर दूस्तों आप चला की रख के छोड़ना चाते हैं जैस कुछ इस तरीके से आप रख सकते हैं और अगर आपको फिर से बंद करना तो इसको आप प्रेस कर देंगे तो इस तरीके से आप इसको चालू करके भी छोड़ सकते हैं और बाकी दोस्तों आपको यहां पर एक मोटर देखने को मिल जाता है तो कुलिंग सिस्टम भी आपको अगर आप बिना चालू कि अपने बिट को लगाना चाते हैं तो सिम्प्री आपको इसको घुमा देना है और यह वाला जो एरिया है वह बहार आ जागा यह देख सकते हैं कर जागा तुरद यह देख सकते हैं इस तरीके से आप जो बित हे वो अपना essenori भी लगा सकते हैं न पढ़ेंगे यह साँ चीज हमें देखने को मिल जाते हैं यह बहुते है इस सबसे पहले तो हमें मिल जाता है यहां पर एक वीष्ट कर्स crack कर रहा था क्यों UNG कि अभी तक यह नहीं चाहिकर तो इसको आप ऑपन यहां पर लगा के इस से यह लूब आपकत के पास द Ab There is लगाना या कसदना एक तु यह वह वाला जो भी से वह काम आईगा और हां अगर आपको कोई केlor काडना है पतर इसी टो यह वह वह का। legit यह वह काम आपके आपर लगाकर आप लगाकर अपने जो czu sir savey loveöglich सकतेşaं है और इस से भी कस देते हैं थोड़ा एक बर तक कि अच्छी तरीके से लग जाए और आप चलिए अपने डिल मसीन को करते हैं चालू और गन जो है वो चालू करके घुसाना सुरू कर देते हैं हमने यहां पर एक बोड बंगा लिया है और इस लग को हम लगाते हैं सुच में अपने मसी देन को सालू करते हैं और कहीं पणी करना शुरू करते हैं अबन यह करिस को प्रेस करेंगा तो और से तो अभी दोस्तों हमारे पास एक लकडी का टुकड़ा और यह रामारा डिल मसीन और लिवर को आप देख सकते हैं मैंने किस तरफ करके रखा हुआ है इस तरफ लिवर कर रखा है लॉक्वाइस और फिर उसके बाद हमनों छेद करते हैं इसमें चलि को सटरा है तो अभी दोस्तों आप देख सकते हैं थोड़ी देर किया लगवग दभी 1-2 मिनट और इतना चेद वह हो चुका है चैलिए फिर से करते हैं प्वूरा अरपार यहाँ पर हो चुक है यह लेखे पूरा आरपार हो चुक है तो बिश्मा है तो मतलब एक ही मिनत 2 मिनन लगा और पूरी आछी तरीके से छेद हो गया यह रहा पावर इस डिल मशीन कर तो जैसे कि दोस्तों आपने देखा हमने अच्छी तरीके से लखडी में छेदी कर दिया है और हाँ कील और भी ठोक सकते हैं आप दिवाल में छेदी कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है मैंने इसको पर्सनली यूज किया है और हाँ जो है थोड़ा सा गरम जरूर हो गया है लेकिन यह कोई प्रॉब्लम नहीं है और हाँ आप भी इसको चाहें तो यूज कर सकते हैं 1272 रुपय के आसपास मैंने इसको खर्दा था अगर आपको कील अगरा थोकना है और आपको दिक्कत हो रहा है तो आप इस ड्रील मसीन को खरीच सकते हैं